Mehndi hai rachne wali राघव की मंदार के साथ प्रतिद्वंद्विता के इर्द गिर्द घूम रही है। ऐसा लगता है कि राघव अब मंदार और पल्लवी को अपने करीब लाने की उसकी घटिया चाल को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। इसलिए राघव मंदार को मारने और बार के पीछे जाने का फैसला करेगा, बजाय इसके कि पल्लवी को मंदार के डर से जीने का मौका मिले। इतना बड़ा कदम उठाने से पहले वह जया की अनुमति लेगा, क्योंकि वह जानता है कि उसके फैसले से कई जिंदगियां प्रभावित होंगी। राघव आगे जया से उसकी अनुपस्थिति में पल्लवी की देखभाल करने के लिए कहेगा। बाद में राघव अपने परिवार की जिम्मेदारी फरहाद के सिर में डाल देगा और उसकी अनुपस्थिति में अम्मा और कीर्ति की देखभाल करने के लिए कहेगा। क्या राघव सच में मंदार को मारकर पल्लवी को बचा पाएगा? क्या पल्लवी राघव को अपने जीवन की सबसे बड़ी गलती करने से पहले रोक पाएगी या नहीं? mehndi hai rachne wali मंदार के इर्द गिर्द अपनी हदें पार कर पल्लवी से शादी करने का सपना देख रही है। पहले देखा गया था कि मंदार की गंदी चाल के कारण शारदा को लकवा मार जाएगा और वह न तो बात कर पाएगा और नहीं चल पाएगा। हालांकि शारदा ये नहीं देख पाएगी कि मंदार पूरे परिवार के साथ खिलवाड़ कर रहा है और पल्लवी की जिंदगी को नर्क बना रहा है। इसलिए शारदा सभी बाधाओं से लड़ेंगी और एक बार फिर अपने पैरों पर खड़ी होंगी। वह पूरे परिवार के सामने चलकर आएगी और ये बताएगी कि मंदार एक दुष्ट व्यक्ति है और उसकी सच्चाई जानने के बाद उसने उसे मारने की कोशिश की। मंदार को नहीं पता होगा कि स्थिति को कैसे संभालना है, क्योंकि परिवार का हर सदस्य उसके खिलाफ जाएगा। मंदार का खेल खत्म कर पाएंगे या नहीं शारदा? क्या मंदार इतनी आसानी से अपनी हार स्वीकार कर पाएगा?